कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, शॉर्ट अपडेट। आज के दिन अमेरिका की तरफ से Fomc का मीटिंग है। फेड के चेयरमैन पोवेल, जो तस्वीर आपके सामने दिख रही है, वो लाइव आएंगे और मंदी के बारे में बताएंगे और अभी तक जो रेट हाइक की है उसके बारे में बताएंगे, आगे का क्या प्लानिंग है उसके बारे में बताएंगे। तो जैसे मीटिंग होता है उसके अंदर जो बातें बनती है उसके आधार पे मार्केट के अंदर कुछ वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिलेंगी। एग्जैक्टली जो मीटिंग होना है 2 पीएम ईस्टर्न टाइम, मतलब कि हमारे इंडियन टाइम के बारे में मैं बात करूंगा तो इंडियन टाइम अभी आज रात साढ़े ग्यारह पी एम, आज ही रात साढ़े ग्यारह पी एम। इसका डेट है 11 अक्टूबर और टाइमिंग जो मीटिंग का है एक बार और बता देता हूँ, रात को साढ़े ग्यारह पी एम। तो उसके ऊपर आपको थोड़ा नज़र रखना है, ट्रेड लेने में भी नज़र रखना है कि किस टाइप से यहाँ पे ट्रेड लिया जाए, क्योंकि वॉलेटिलिटी ज़्यादा होंगे तो आपको एसएल का भी ध्यान रखना होगा और लेवरेज का भी ध्यान रखना होगा। तो एक छोटा सा अपडेट था। अब लास्ट में मैं आपको चार्ट में कुछ दिखाता हूँ कि हम किस टाइप से ट्रेड करेंगे। तो बिटकॉइन का प्राइस 26,800 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। फिलहाल यहाँ पे जो नीचे का ट्रेंड लाइन है, नीचे का ट्रेंड लाइन है, ऐसा दिख रहा है कि ब्रेकडाउन हो गया। मार्केट के अंदर सभी के सभी लोग बेरिश है, मैं खुद भी लंबा थोड़ा देखूँ तो बेरिश है, बट जो आज के दिन यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें ऐसी है कि ज़्यादा लोग जब बेरिश हो जाते हैं तो फ्यूचर्स वालों के लिए लिक्विडेट कराने के लिए या सो एसएल उड़ाने के लिए थोड़ा सा वेल है वो गेम करती है। तो आज के दिन हम किस टाइप से ट्रेड करेंगे, ऐसे में लंबा देखे तो बेरिश हूँ, अभी एक बार और बता रहा हूँ, ये युद्ध वगैरह चल रहा है तो शॉर्ट टर्म आगे थोड़ा डंप और चले, बट अभी मीटिंग के टाइम पे हम ट्रेड लेने हैं, काफ़ी ध्यान दे के आपको ट्रेड लेने हैं। दो तरीके से मैं ट्रेड आपको दिखाता हूँ। फिलहाल मार्केट का जो सपोर्ट एरिया आ रहा है 26,800, 26,700 डॉलर के आसपास, 100-200 डॉलर ऊपर नीचे रहता है। ये एक इसका सपोर्ट एरिया है। और फिलहाल ये सपोर्ट एक और सपोर्ट एरिया था जैसे कि 27,000 डॉलर, ये ऐसे लाइन और नीचे एक ब्लू लाइन। नीचे ब्लू लाइन इसलिए है क्योंकि पहले रेजिस्टेंस का काम करता था, रेजिस्टेंस का काम करता था, फिर जाके इसने एक बार ब्रेकआउट किया था, कंफर्म ब्रेकआउट नहीं हुआ, फेकआउट निकला और अगेन फिर जाके उसको ब्रेक किया। जब घूम के आता है तो सपोर्ट लेता है ना, तो 26,800 डॉलर ये सपोर्ट एरिया है। तो यहाँ पे एक स्केल्प टाइप का लॉन्ग ट्रेड में भी लोवेस्ट लेवरेज के साथ और स्टॉप लॉस के साथ, क्योंकि थोड़ा यहाँ पे गेम बन सकता है, लोग ज़्यादा बेरी से युद्ध भी चल रहा है और यहाँ पर मैक्सिमम मेरे हिसाब से लोग शॉर्ट करेंगे। भले लॉन्ग टर्म में हम देखें तो बेरिशी है, but as a short term आज के दिन की बात है तो आज अगर एक ट्रेड में भी ऐसे हम ले सकते हैं twenty six thousand eight hundred, seven hundred and six hundred, तीन पार्ट में लॉन्ग की ट्रेड खोलनी है। तीन तो तीन पार्ट के अंदर एट से अभी एक पार्ट ही डालना है तीस परसेंट, फिर seven hundred and six hundred के ऊपर दो पार्ट और डाल देने हैं। टारगेट छोटा सा ही देखेंगे, गेम होगा तो छोटा सा होएगा, जो कि हम इसमें गेम देख सकते हैं। अभी का हम गेम देखेंगे तो twenty seven thousand two hundred three hundred dollar तक हमें ट्रेड को क्लोज कर देनी है। तो भी जो ऑलमोस्ट प्रॉफिट होगा आपका twenty six thousand seven hundred के ऊपर आपका ट्रेड लग गया, ए सेवन हंड्रेड के ऊपर एवरेज किया, राइट। और फिर हम जो सोच रहे हैं कि टू हंड्रेड तक मार्केट गई तो डेढ़ परसेंट के आसपास मार्केट की बढ़ोतरी है, दो परसेंट के आसपास हम देख सकते हैं कि दो परसेंट के आसपास मार्केट बढ़ोतरी होने की पॉसिबिलिटी है। दो परसेंट मतलब आप थ्री एक्स से लेंगे तो छः सात परसेंट का प्रॉफिट होगा, काफ़ी होता है छः सात परसेंट का प्रॉफिट। और फाइव एक्स से करेंगे तो टेन परसेंट का प्रॉफिट होगा और सेवन एक्स से लेंगे तो पंद्रह परसेंट के आसपास। मैक्स सेवन एक्स से ज़्यादा लेवरेज नहीं लेना है क्योंकि ये जो ट्रेड है काफ़ी ज़्यादा रिस्की है, मैं दो बार बताना चाहूँगा। और आपका एस एल जाएगा ज़्यादा दूर नहीं, एस एल आपका फाइव हंड्रेड के ऊपर, फोर हंड्रेड फिफ्टी से फाइव हंड्रेड के आसपास आप एस एल लगा सकते हैं। जो कि यहाँ पे लॉस जो लेना है एवरेज हम सिक्स हंड्रेड तक तो कर रहे हैं, तो ये एवरेज यहाँ तक कर रहे हैं तो पॉइंट फोर्टी फोर परसेंट, आधा परसेंट मान के चलिए, तो सेवन एक्स का लेवरेज है तो साढ़े तीन परसेंट का लॉस है, सामने जो प्रॉफिट है वो पंद्रह परसेंट का है। ये सेटअप दिया है, मेरा कोई एडवाइस नहीं है, आप खुद सेटअप कीजिएगा, अपने हिसाब से कीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दो टाइप से आप ट्रेड कर सकते हैं। साढ़े ग्यारह बजे मीटिंग है, ग्यारह बीस पे एक लॉन्ग खोल देना है, वही प्राइस से एक शॉर्ट खोल देना है और दोनों साइड सेम एसएल लगा देना है, एक एसएल इधर कहीं लगाना है और एक एसएल कहीं ऊपर लगाना है, सेम एसएल, एक साइड एसएल रहेगा और एक साइड प्रॉफिट होगा। तो ये अपना सिंपल सा एनालिसिस बन जाता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। और आज का जो वीडियो है लॉजिकली है और जो ट्रेड मैंने प्रोवाइड किया है वो रिस्की है, या तो इसको इग्नोर आप कर सकते हैं। मिलते एक नए वीडियो के साथ।